जैसे कि हमने जाना, स्पूल के अंदर बाहर मूवमेंट से ही पंप से आने वाले हाइड्रोलिक ऑयल की दिशा निर्धारित होती है। इसी कारण तीन विभिन्न स्थितियाँ प्राप्त की जाती हैं। इंप्लीमेंट का ऊपर उठना, बीच में कहीं भी होल्ड होना तथा नीचे आना। आइए इनकी विस्तृत जानकारी लें। प्रारंभ में दोनों लीवरों में से किसी एक का ऊपर रहना अति आवश्यक है। जब Tractor स्टार्ट करते हैं तो हाइड्रोलिक पंप टैंक से ऑयल को पीआरवी में भेजता है। जैसे ही हाइड्रोलिक ऑयल पीआरवी में प्रवेश करता है तो यह pump safety valve, differential valve, check valve तथा स्पूल के पोर्ट नंबर एक पर दबाव बनाना शुरू करता है। जब दूसरे लीवर को नीचे से ऊपर की ओर ले जाते हैं तो लीवर से डायरेक्ट जुड़ी मैकेनिकल लिंकेज का रोलर ए पीछे हट जाता है, अर्थात स्पूल पर से अपना दबाव हटा लेता है। पीआरवी हाउसिंग में स्पूल के ठीक पीछे लगाए गए स्प्रिंग के दबाव के कारण स्पूल बाहर आ जाता है और पोर्ट नंबर दो खुल जाता है। इस अवस्था में हाइड्रोलिक पंप से आने वाला ऑयल हमेशा खुला रहने वाले पोर्ट नंबर एक में से होकर पोर्ट नंबर दो द्वारा सीधा डिफरेंशियल वॉल्व के पीछे उस क्षेत्र में पहुँच जाता है, जहाँ डिफरेंशियल वॉल्व का स्प्रिंग पहले से ही लगा होता है। अब ये दोनों प्रेशर स्प्रिंग और हाइड्रोलिक ऑयल का प्रेशर एक साथ मिलकर डिफरेंशियल वॉल्व को दबाते हैं तथा अच्छी तरह से सीट पर बिठा देते हैं, जिससे डिफरेंशियल वॉल्व बंद हो जाता है। दूसरी तरफ़ पंप से आने वाला ऑयल इस डिफरेंशियल वॉल्व को ऊपर की तरफ़ से दबाकर वॉल्व को अपनी सीट से हटाने की कोशिश करता है, किंतु वॉल्व के अंदर ज़्यादा प्रेशर होने के कारण डिफरेंशियल वॉल्व नहीं खुलता, जिससे ऑयल वॉल्व में प्रवेश नहीं कर पाता और चेक वॉल्व की तरफ़ बढ़ जाता है। चेक वॉल्व की सीट को इस प्रकार डिज़ाइन किया गया है कि पंप से आने वाला ऑयल चेक वॉल्व को अपनी सीट से हटाकर आगे बढ़ जाता है। चेक वॉल्व से बाहर निकलकर ऑयल दो विभिन्न गैलरियों में प्रवेश करता है। पहली गैलरी स्पूल स्लीव के पोर्ट नंबर तीन की तरफ़ जाती है, क्योंकि स्पूल बाहर है, अतः पोर्ट नंबर तीन बंद होता है। इस वजह से ऑयल यहाँ से भी प्रवेश नहीं कर पाता। दूसरी गैलरी मोड सिलेक्टर वॉल्व की तरफ़ जाती है। ऑयल मोड सिलेक्टर वॉल्व से होकर सिलेंडर सेफ्टी वॉल्व की तरफ़ बढ़ जाता है। सिलेंडर सेफ्टी वॉल्व उच्च प्रेशर यानी एक सौ पचानवे से 210 किलोग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेट किया गया होता है। अतः oil pressure cylinder safety valve को नहीं खोल पाता और आगे बढ़ जाता है।
अब ऑयल एडीडीसी रैम सिलेंडर में प्रवेश करता है तथा पिस्टन पर दबाव बनाता है। इससे पिस्टन बाहर निकलने लगता है और क्रैंक तथा कनेक्टिंग रॉड की सहायता से हाइड्रोलिक शाफ्ट भी घूमने लगती है। इसी हाइड्रोलिक शाफ्ट पर दोनों तरफ़ लगे वन आर्म लीवरों और थ्री पॉइंट लिंकेज की सहायता से ड्रॉ बार ऊपर उठ जाती है। जब इंप्लीमेंट को बीच में कहीं रोकना हो तो मैकेनिकल लिंकेज का रोलर बी, जो हाइड्रोलिक शाफ्ट की कैम पर सटा होता है, हाइड्रोलिक शाफ्ट के घूमने से विपरीत दिशा में दबता है और कैम से बाहर आने लगता है। इस कारण मैकेनिकल लिंकेज का कंप्रेशन स्प्रिंग दबने लगता है और साथ ही साथ स्पूल से सटा रोलर ए स्पूल को थोड़ा सा अंदर की ओर दबा देता है, जिससे पोर्ट नंबर दो बंद हो जाता है। ऐसा होते ही डिफरेंशियल वॉल्व के अंदर जाने वाले ऑयल का दबाव खत्म हो जाता है और दूसरी गैलरी से आने वाले ऑयल के दबाव से डिफरेंशियल वॉल्व खुल जाता है और चेक वॉल्व बंद हो जाता है। इस प्रकार पंप से आने वाला हाइड्रोलिक ऑयल डिफरेंशियल वॉल्व से होकर फ़िल्टर से होता हुआ एडीडीसी हाउसिंग में गिरता रहता है। यही न्यूट्रल पोजीशन होती है, अर्थात इंप्लीमेंट रुक जाता है। इंप्लीमेंट को नीचे लाने के लिए किसी एक लीवर को नीचे करते हैं, जिससे मैकेनिकल लिंकेज का कंप्रेशन स्प्रिंग और दबता है तथा रे स्पूल को और अंदर की ओर दबा देता है। ऐसा करने से पोर्ट नंबर तीन खुल जाता है तथा रैम सिलेंडर का सारा ऑयल स्पूल स्लीव के पोर्ट नंबर तीन से होकर सीधा टैंक में चला जाता है और इंप्लीमेंट नीचे आ जाती है। पंप से आने वाला ऑयल डिफरेंशियल वॉल्व से होकर लगातार टैंक में गिरता रहता है।